कि फिर से स्वागते घुमकड की नई एक वीडियो में जहां मैं लेकर आँ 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 आपके लिए विरासत रिशॉट का फामाउस या बात कर सकते हैं आपन और इसके अंदर फोर बीएज के हैं जहां सुमिंग पूल मिलेगा पार्टी का पुरा ट्यूर मिलेगा जहां पब इंजॉइ कर सकते हैं और काफी लोग यहां रुक सकते हैं क्योंकि एक रूम के अंदर तो आपके दो डूबल वैड की स्किंग साइज बैड मिलेंगे बाकि सिंगल सिंगल बैड हैं सबी रूम से में चार रूम स्टॉटल हैं और एक बड़ा होल मिलेगा तो पूरा ख शॉट या विरासत फार्मा उसकी बारे में बात करते हैं तो पहला आइए अप अंदर जैसे आते हैं तो सबसे बहले देखिए इसका स्विमिंग पूल एक लाज़साइज का स्विमिंग पूल है और मतलब आराम से चार से पांच लोग आराम से इसमें नहा सकते हैं और यहां लाइटिंग मिलेगी दुर्णों साइड लाइटिंग दे रखिए तो अगर आपको यह खेलना आता है या फिर आप खेलना चाहते हैं तो आप यह भी खेल सकते हैं तो में इतना कुछ खेलना नहीं आता है तो आप आई इसके बार की तरफ जो इसका बार दे नहीं और चुम्प्लीक सोफा है जहा काफी लोग nasal कर सकते हैं बैचलर बार अप्लोगों को अनप लिया है तो अपición कोई गो यहां सकता है का भी बिचे-क धर देखेंऑ? drinking bottles यह भी खाली है फिलाल बट आप खुद लाएंगे कि इसका मतलब यह होगी सब चीज़ा आप खुद लेके आएंगे अगर फिर भी अगर आप नहीं लिख आते तो भी यहां पर अबेलेबल हो जाएगी और दूसरा अगर आप खाना वाना नहीं बनाते हैं तो भी यहां कुक मिल जाएगा तो आप वह आपको खाना बनाके भी देगा और एक लाइटिंग एंबिएंस देख सकते हैं साथ में आपको स्पीकर्स की सुविदा मेले की साथ में एसी है और सुम यहां डिख सकते हैं एक पिछ थाया है वे इस पाटी नहीं दिख सकते हैं यहां वह कि ने ब treatyतिख सकते हैं दो आपको एक चैर मिलेगी तो यहां तीन टेबल के साथ लगबग लगबग बात करूं तो बारा तेरा कुर्सियां दे रखिए जहां भी बैटके आप स्पार्टी को इंजॉय कर सकते हैं साथ में डी फ्रीजर मिलेगा आपको यहां लाइटिंग मिलेगी आपको यह थंडर पानी की सुविधा आपको मिल जाएगी साथ में यहां फैन दे रखें दो उपर की तरफ अगर अगर आपको गर्मी लग रही है तो अब अंदर उसमें बैट सकते महां एसी मिलेगा अब चलता है इसके उपर की तरफ यह फोर बीच के हैं चार रूम एक हॉल स्विं नte जैसे मैंने बताया ऊपर चार रूम हैं का और का यहां मैं बताता हूं किस तरूम का टूर यहां से स्टार्ट करते हैं अब यह है इसका फर्स्ट रूम जहां दू बड़े किंग साइज बैड मिलते हैं आपको जो बात करूँ उसकी गद्धो की कृस्टिंग की तो अच्छे हैं और फ्लक्सिबल लार्जेस्ट बात कर तो किंग साइज बैड हैं और यहां मिलता है अपको असे यह साट डूएल हैं कई सीटी से बहां जाना शान्ती चाते हैं तो आप यहां आ सकते हैं साथ में आपको अटेज मिलता है वाश्रूम और इसकी लाइट एक बार उन कर लेता है तो यह है विरासत शॉट का वाश्रूम इसके रूम का इधर की तरफ आपको चेर दे रहे कि जान ट्रिंक वग के साथ अपने पार्टनर के साथ और चाहिए आप मतलब लुफ्त उठा सकते नीचे बना के लाइए आप यहां बैठी आराम से कि नाइट में यह लाइट वगरा है सारी ओन हो जाती है और यह बहुत अच्छी लगती उस समय है सादमिक तरफ देख सकते है में रोड पर ही इस ही लगा रहा है सब रूम के अंदर इसमें नहीं यहां बैठने के अंदर भी आपको शांती फील होगी और मतलब एक वीड़ बाड एरियर से बहुत दूर है तो शांती फुल है यहां पे तो मैं बात करूँ मेरी खुद की तो जब भी मेरा बड़ बगरा होगा तो मैं जरूर बुक करने वाला हूं तो अब चलाते हम दूसरे इसके रूम जो भी बात करते हैं वह कैसे हैं यहीं इसका सेकंड रूम और यहां देख सकते हैं डिवल बैट पिलंग साथ में दो चैर ठीक है और उपर की तरफ देखेंगे तो आपके फोर सिलिंग लगाई है यहां पर ठीक है जैसे वह देखा टेंट रूम था यहां फोर सिलिंग मिलेगी आपको उपर की तरफ लाइट प्लस आपका विंडो एसी यहां बाहर की तरफ विंडो दे रहे की जहां से बाहर का व्यू देख सकते हैं यहां से बाहर का व्यू देख सकते हैं विंडो खोली और ब बहार का जो व्यू है नजारा है बहुत अच्छा रहने वाला है अब दिखाता हूं उसका सेकेंड रूम तो आईए एक बहार की तरफ आघरे चेंट लिए दो चैर यहां आप अपने पांटिक को और नाइट में अपने पांटिक सार टाइम इसका वासरों शर्चों सेंग ऊस्थ कंह्ता रूम यह तीसे तीसरा डूम था अब चलते हैं इसका एक को सिंगल अलग से सैप्राइट बना वहा है जो है ऊपर की तरफ कि यहां से विए ना पूरा मस्त दिखता है यह दिख रहा है यह टेंट वाला रूम जो मैं दिखा रहा हूं आपको और इस रूम में अगर आप देखेंगे तो आपको मिलेगा सिंगल वैट में बहुत ज्यादा एक सेपरेड कपल के लिए बैस्ट है और लाइटिंग दिख स से लिए सामनी तरफ जो रूम था वो टेंट वाला था सामनी चैर विंडो एसी और इसका वाश्रोम यहां में लेगा आपको सेपरेड तीक अंदर की तरफ और लाइटिंग बाहर से हैं मैं लाइटिंग कर देता हूं तो आज यह वाश्रोम में इसका सेपरेड वाला नीट वाली फिलिंग आने वाली है और अगर आप सीटी की भीड़ बार से ट्राफिक से थक चुके हैं शांती चीए तो आप यहां आके विजिट कर सकते हैं एक दिन दो दिन जितिन रुखना है माया था एक दिन का चार्ज रहने वाला साड़े साथ जार रुपे मैंने पूरा ट गुमकड बसेरा के वीडियो देखके आया हूं मैं तो आपको एक्स्टड़ में ठीके या फिर डिसकांड विज़िट करेंने और इडियो के साथ हम आपकी पास मिलते रहेंगे तो अब तक बने रहने के लिए